Australia versus Pakistan का टेस्ट मुकाबला कवर करेंगे। टेस्ट मुकाबला हम लोगों के लिए हमेशा से बेस्ट जाता है। इंडिया वुमेन इंग्लैंड वुमेन्स का टेस्ट तो और भी दिलचस्प होगा। तो मेरे भाई ऑस्ट्रेलिया के घर पाकिस्तान आ रही फास्ट गेंदबाज, यानी कि आपको समझ में आ गया होगा कैप्टन वीसी कौन होगा। एक दिलचस्प जबरदस्त होगा। और अभी इंटरनेशनल में इंडिया वाला मुकाबला जबरदस्त गया, तो उम्मीद करेंगे ये भी इंटरनेशनल बढ़िया जाए। तो मेरे भाई सारा कुछ देखेंगे एक एक करके डिटेल में, प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन, कौन सा प्लेयर का रिकॉर्ड किया है, एक बेहतर टीम, शानदार टीम, जबरदस्त टीम, खासकर जीएल पे भी रैंक अपना ही होगा। तो मेरे भाई अगर यदि आप इस मुकाबले को खेलना चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इनका फाइनल टीम आपको वहां मिलेगा जिस टीम से मैं खुद खेलता हूं। जीएल का टीम, pitch report, यानी बेहतर से बेहतर, शानदार से शानदार जितना भी बढ़िया टीम होता है बनाने के लिए जो आवश्यकता होती है सारा कुछ टेलीग्राम पे ही तो देता हूं। जी हाँ मेरे भाई, हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा। पचपन पॉइंट आठ के सब्सक्राइबर, वीडियो के Description में लिंक होगा या फिर वीडियो के फर्स्ट कमेंट पे लिंक होगा, उनकी सहायता से जुड़ोगे ये ओरिजिनल चैनल पे चले आओगे, बिल्कुल फ्री का फायदा आप उठा सकते हो। हर चीज ट्रेडिंग हो, एक्सचेंज 22 हो, हर जगह प्रॉफिट ही आपको दिखेगा। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं Australia versus Pakistan first test मुकाबला 14 दिसंबर सुबह सात बज के पचास यानी मॉर्निंग का मैच है। पर्थ के स्टेडियम में खेला जाएगा, जहां पर भैया फास्ट गेंदबाज को बहुत ज्यादा हेल्प मिलता है। रिसेंट टेस्ट मैच देखोगे win win loss draw loss करके आ रहा है ऑस्ट्रेलिया। पाकिस्तान देखोगे loss draw draw win win, यानी दोनों में ज्यादा का अंतर नहीं है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया टेस्ट चैंपियनशिप इंडिया के खिलाफ विन करके आया, ओडीआई वर्ल्ड कप भी विन किया। बहुत बुरा लगता है सुनकर, लेकिन रिकॉर्ड है तो क्या बोलोगे। pitch report देखा जाए तो आपको फाइनल pitch report तो मैं टेलीग्राम पे अपडेट करूंगा, लेकिन फिलहाल जो हमेशा से रहा है वहां पर उछाल भरी पिच होती है और कहीं ना कहीं फास्ट गेंदबाज को ज़्यादा मदद मिलता है स्पिनर की तुलना में। वैसे क्वालिटी स्पिनर भी चलते हैं। टेस्ट मैच टोटल मैच यहाँ पर तीन खेला गया, बैटिंग फर्स्ट वाली टीम ने तीनों के तीनों विन किया है, बैटिंग सेकेंड वाली टीम एक भी विन नहीं किया। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर जो चार सौ छियासठ, सेकेंड इनिंग दो सौ चवालीस, यानी ज़्यादा ये मायने नहीं है टेस्ट पे। हाईएस्ट स्कोर चार सौ अंठानवे, चार विकेट, लो एक सौ चालीस पे दस गया है। तो ये सब हेड टू हेड रिकॉर्ड देखा जाए दोनों टीम आपस में चौंतीस मुकाबला खेला, जहां पर ऑस्ट्रेलिया ने पंद्रह विन किया और सॉरी यहां पर टोटल उनसत्तर मुकाबला खेला गया, जहां पर ऑस्ट्रेलिया ने चौंतीस विन किया, पाकिस्तान पंद्रह ही विन किया और बीस मैच टाई ड्रॉ यानी इस प्रकार से रहा था। टीम न्यूज देखा जाए डेविड वार्नर के साथ उस्मान ख्वाजा आएगा, जबरदस्त ऑलराउंडर, सॉरी जबरदस्त ओपनर है। स्टीव स्मिथ, मार्कस लबुशेन ने टेस्ट का बेस्ट, ट्रेविस हेड इनके बारे में क्या कहना, Mitchell Marsh, Alex Carey, Pat Cummins, Mitchell Starc, Nathan Lyon एकमात्र स्पिनर कारगर साबित होगा।
जोश हेजलवुड भाई गजब का स्विंग डालता है। पाकिस्तान अब्दुल्ला साफी की ठीक ठाक है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में खेलना एक बड़ी चुनौती होगी। इमाम अल हक्यू थोड़ा सूझबूझ से खेलता है। शान मकसूद डोमेस्टिक रिकॉर्ड बढ़िया, बाबर आजम इंपॉर्टेंट रहेगा, खासकर सऊद शकील के ऊपर नजर डालना, इनका करियर रिकॉर्ड भैया हम लोग पाकिस्तान का ही तो सीरीज ज़्यादातर खेलते हैं, गजब का रिकॉर्ड है। मोहम्मद रिजवान विकेट कीपर में ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। अघा सलमान पार्ट टाइम गेंदबाजी, साथ में फुल टाइम बल्लेबाजी। फहीम अशरफ गेंदबाजी करेगा, साथ में कुछ हद तक रन भी करके देगा। नोमन अली क्वालिटी स्पिनर में आता है तो इंपॉर्टेंट ये रहेगा। शाहीन शाह अफरीदी ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, ऐसे पिच पे तो ये बहुत ज़्यादा कारगर साबित होंगे। हसन अली ठीक ठाक है, लेकिन उतना भी ठीक ठाक नहीं है, इनका भी देखोगे रिकॉर्ड तो। डेविड वार्नर के ऊपर देखा जाए 109 मैच में आठ हज़ार चार सौ सतासी रन, चवालीस का एवरेज है। हेड टू हेड रिकॉर्ड तिरासी का, रिसेंट देखोगे इक्यासी पंद्रह अठारह तिरपन उनतीस सात इसे करके आ रहा है ओडीआई में। उस्मान ख्वाजा का सैंतालीस का एवरेज है, हेड टू हेड रिकॉर्ड भी सैंतालीस का है, रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो। स्टीवन स्मिथ इनका भी देखोगे अंठावन का एवरेज है और हेड टू हेड रिकॉर्ड जो यहाँ पर छः विकेटें है, यानी कि रिसेंट फॉर्म में देखोगे उन्नीस इकसठ ऐसे करके है। मार्कस लबुशेन का देखोगे तेरह विकेटें है और तिरपन रन बना के ये टेस्ट का इस प्रकार से इनका है। हेड टू हेड रिकॉर्ड भी आप देख सकते हो, चौवन का एवरेज रखता है, साथ में आठ विकेटें, वैसे पार्ट टाइम गेंदबाजी कर जाता है। ट्रेविस हेड की बात की जाए इस प्रकार से पैंतालीस का एवरेज प्लस नौ विकेटें है और हेड टू हेड रिकॉर्ड छब्बीस का खास नहीं है पाकिस्तान के खिलाफ, लेकिन लाइन में अच्छा चल रहा है, रिसेंट भी ठीक ठाक है। मिचेल मार्श देखोगे टेस्ट में एक हज़ार पाँच सौ दस रन, सत्ताईस का एवरेज, साथ में पैंतालीस विकेटें भी है। अब एक सौ सतहत्तर चवालीस छियालीस ये रिसेंट है। एलेक्स कैरी का देखोगे तो इकतीस का एवरेज है और उनसठ का एवरेज यहाँ पर हेड टू हेड रिकॉर्ड बताता है। पैट कमिंस टेस्ट में बेस्ट रहा है और हेड टू हेड पाँच मैच में बीस विकेटें पाकिस्तान के खिलाफ इंपॉर्टेंट रहेगा। मिचेल स्टार्क यहाँ पर देखो ग्यारह मैच में बयालीस विकेटें इनके खिलाफ, ये भी इंपॉर्टेंट, रिसेंट फॉर्म भी आप देख सकते हो। नाथन लियोन की बात के बारह मैच में पैंतालीस विकेटें इनके खिलाफ, ठीक ठाक है, उतना खास तो नहीं मानेंगे। जोश हेजलवुड छह मैच में पच्चीस विकेटें, कमाल का प्लेयर है, इनको मदद मिलेगा। रिसेंट फॉर्म तो देखो एक मैच में जीरो विकेटें, बाकी चार में दो दो विकेटें ले गए। ओपन बॉलिंग करेगा जोश हेजलवुड, मिचेल स्टार्क इस प्रकार से, और इसमें ओपन और डेथ का कोई रोल है नहीं। पाकिस्तान के ऊपर चलते हैं, हेड टू हेड रिकॉर्ड देखा जाए उनासी का एवरेज रखता है ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, अच्छा है। इमाम अल हकीम की बात की जाए ये पचपन का एवरेज, शान मकसूद जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उनचालीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया है। बाबर आजम सैंतालीस का एवरेज है, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चौवालीस का एवरेज, ये भी इंपॉर्टेंट बड़ा नाम है। सऊद शकील सतासी का एवरेज है इनका, अभी तक ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला नहीं, लेकिन इंपॉर्टेंट रहेगा जिस तरह से इनका खेलने का टेक्निक है।
रिजवान की बात की जाए हेड टू हेड पैंतालीस का एवरेज है, ठीक ठाक ये भी रहेगा। Agha Salman head to head record है नहीं, ये टेस्ट करियर देख सकते हो। फहीम अशरफ यहाँ से देख सकते हो, एक मैच में दो विकेटें, ठीक ठाक है एवरेज है। नौमान अली टेस्ट में टोटल सैंतालीस विकेटें पंद्रह मैच में, हेड टू हेड रिकॉर्ड तीन मैच में नौ विकेटें एवरेज मान सकते हो। शाहीन शाह अफरीदी पाँच मैच में चौदह विकेटें है हेड टू हेड, इनको भी ज़्यादा विकेटें नहीं मिला, लेकिन कमाल का गेंदबाज है। हसन अली का देखोगे दो मैच में दो विकेटें, ये भी कारगर नहीं हुआ। तो इस प्रकार से हम लोगों ने एक एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखा, ज़्यादा रिकॉर्ड अब मायने नहीं, अब है कॉम्बिनेशन। जी हाँ मेरे भाई, कॉम्बिनेशन देखेंगे, लेकिन इससे पहले कि यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूं। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टा पे मैसेज करो, मैं वहां पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूं, वो भी बेहतर तरीका से। तो विकेट कीपिंग में मोहम्मद रिजवान का ही नाम सामने आएगा। स्टीवन स्मिथ, बाबर आजम यहाँ से, Marnus Labuschagne, Usman Khawaja, David Warner को भी आप पिक कर सकते हो। सऊद शकील हमारे टीम पे आएगा, ट्रेविस हेड आएगा। इनके अलावा यहाँ से फिलहाल चलते हैं Shaheen Shah Afridi, Mitchell Starc, Josh Hazlewood, Pat Cummins. इस प्रकार से हमारा टीम आता है। लेकिन अगर यदि देखा जाए वो टॉस के बाद तो एक बल्लेबाज कम करके एक एक्स्ट्रा गेंदबाज मैं ले सकता हूं किन के तरफ से, पाकिस्तान के तरफ से। अब ऐसे स्थिति में कैप्टन वीसी का बढ़िया और शानदार चॉइस कौन होना चाहिए, तो देखो हमारा मानना है यहाँ से मैं कैप्टन वीसी, मैं कैप्टन यहाँ से उस्मान ख्वाजा और वीसी मैं मार्कस लबुशचगने को देने वाला हूँ। फिलहाल के लिए क्या करो, ये टीम आप सेव करके रख लो, लेकिन ये टीम हमारा फाइनल बिल्कुल भी नहीं है। फाइनल टीम जो आएगी टेलीग्राम चैनल पे आएगी, Domestic Playing 11 पे जुड़े रहना, हर चीज़ मिलेगा, कहीं कोई डाउट नहीं, जम के आप आसानी से खेल सकते हो। तो दोस्तों आशा करते हैं लक्ष्मी माँ, बिसरी माँ और भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए और भगवान से दुआ करेंगे हम लोगों का रिजल्ट शानदार, लक भी शांति।